Bangladesh में अंतरिम सरकार बने एक महीने हो रहे हैं, लेकिन इसके बाद भी वहां के अल्पसंख्यकों के खिलाफ हो रही हिंसा रुकने का नाम नहीं ले रही है। हाल ही में एक मामला सामने आया जिसमें बांग्लादेशी हिंदू टीचर्स को जबरन इस्तीफा देने पर मजबूर किया जा रहा है। India Today की एक रिपोर्ट के मुताबिक पड़ोसी देश यानी कि Bangladesh में अब तक 50 से ज़्यादा हिंदू टीचर्स को जबरन नौकरी छोड़ने पर मजबूर किया गया। इस बात का खुलासा तब हुआ जब 31 अगस्त को बांग्लादेश छात्र ऐक्य परिषद, जो कि बांग्लादेशी हिंदू, बौद्ध, ईसाई ऐक्य परिषद का छात्र संगठन है, इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस बारे में बताया। छात्र संगठन ने बताया कि Bangladesh में अल्पसंख्यक कम्युनिटी के अफसरों को सरकारी नौकरियों से इस्तीफा देने के लिए मजबूर किया जा रहा है। संगठन के कोऑर्डिनेटर साजिब सरकार का कहना है कि जब से शेख हसीना ने इस्तीफे का ऐलान किया है, तब से यहाँ माइनॉरिटी पर अत्याचार, लूटपाट, औरतों के साथ यौन शोषण, यहाँ के मंदिरों में तोड़फोड़, अल्पसंख्यकों के घरों और दुकानों में आगजनी जैसी चीज़ें आम हो चुकी हैं। खैर, इस बात को किसी दलील की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अक्सर Bangladesh से आने वाली तस्वीरें सब कुछ बयां करती हैं। वहाँ के अल्पसंख्यकों पर होने वाले अत्याचार साफ तौर पर सभी को दिखाई दे रहे हैं। कोई इस बात को अगर अनदेखा भी करता है पर नकार तो बिल्कुल नहीं सकता। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जबरन रिजाइन करने वाली घटना की तस्वीर भी सामने आई, जिसमें सरकारी बकरगंज कॉलेज के प्रिंसिपल शुक्ला रॉय इस्तीफा दे रही हैं। उनसे एक सादे कागज पर लिखवाया गया, मैं इस्तीफा देती हूँ। सिर्फ इतना ही लिखवा कर इस्तीफा ले लिया गया। India Today की रिपोर्ट के मुताबिक 29 अगस्त को छात्रों और बाहरी लोगों की भीड़ ने उनके ऑफिस पर धावा बोल दिया। उनसे इस्तीफे की मांग करने लगे, उन्हें मजबूरन रिजाइन करना पड़ा। इसके अलावा India Today द्वारा एक लिस्ट भी जारी की गई जिसमें इस्तीफा दिए गए सभी टीचर्स का नाम भी मौजूद है। आपको बता दें कि खबर ये भी है कि बांग्लादेशी स्थानीय निवासियों का मकसद इतना ही नहीं, बल्कि वहां काम करने वाले 2.5 मिलियन यानी कि 25 लाख हिंदुओं को नौकरियों से बर्खास्त करना है, जिसकी शुरुआत अभी से ही कर दी गई है। इन सब के साथ ही हाल ही में Bangladesh में बाढ़ जैसे हालात भी बने हुए हैं और इस आपदा के दौरान भी कट्टरपंथी घटिया हरकतों से बाज आने का नाम नहीं ले रहे हैं। हिंदू समुदाय के लोगों ने भारतीय मीडिया को बताया कि उन्हें कई इलाकों में वहां के अल्पसंख्यकों की मदद भी नहीं की जा रही और अगर की भी जा रही है तो उनकी धार्मिक मान्यताओं के साथ खिलवाड़ करने में कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही है। वहां के लोग बाढ़ में फंसे लोगों की मदद तो कर रहे हैं, पर उस मदद के एवज में भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं। वहां बाढ़ के दौरान उनको खाना पानी देने के साथ रिलीजियस लॉकेट या फिर वो सब जो धार्मिक इंसान अपनी धार्मिक श्रद्धा के लिए पहनता है, उन्हें जबरन उतरवाया जा रहा है, यानी कि जान बचाने के बदले धार्मिक आस्थाओं पर चोट देने की हर कोशिश की जा रही है।
शेख हसीना के देश छोड़ जाने के बाद जो देश में अराजकता भरा माहौल था, सरकार बनने के बाद भी ये खत्म नहीं हो रहा है। उसमें सवाल अंतरिम सरकार के मौजूदा प्रधानमंत्री Muhammad Yunus पर ही खड़ा होता है कि क्या इतना सब कुछ होने के बाद भी अपनी खामोशी के जरिए वो इन सब को इनडायरेक्टली सपोर्ट कर रहे हैं। इसके अलावा अंतरिम सरकार के गठन के समय उन्होंने अल्पसंख्यकों पर होने वाले अत्याचारों पर जो माफ़ी मांगी थी या फिर नरेंद्र मोदी से खुद बात करके वहां के हिंदुओं पर होने वाले अत्याचार खत्म होंगे ये जो आश्वासन दिया था, क्या ये सब महज एक जुमलेबाजी थी? Muhammad Yunus की इस चुप्पी और बांग्लादेशी अल्पसंख्यकों के ऊपर किए जा रहे इतने अत्याचारों पर बांग्लादेशी मशहूर लेखिका Taslima Nasreen ने भी वहां काबिज यूनुस सरकार पर निशाना साधते हुए एक ट्वीट किया। उन्होंने लिखा कि Bangladesh में शिक्षकों को इस्तीफा देने के लिए मजबूर किया जा रहा है, पत्रकार, मंत्री, पूर्व सरकार के अधिकारी मारे जा रहे हैं और परेशान किए जा रहे हैं, उन्हें जेल में डाला जा रहा है। इसके साथ ही जनरल जेड ने अहमदिया मुसलमानों के उद्योगों को जला दिया, सूफी मुसलमानों की मज़ारें और दरगाहें इस्लामी आतंकवादियों द्वारा ध्वस्त कर दी गई। यूनुस इसके खिलाफ कुछ नहीं कहते। कुछ ना कहने की बात तो दूर, उन्होंने सत्ता पर आने के बाद पिछली सरकार के कई ऐसे फैसलों को ही पलट दिया जो देश में कट्टरपंथी को सपोर्ट करने वाले हो सकते हैं। प्रधानमंत्री यूनुस की पार्टी ने जामते इस्लामी पार्टी से भी प्रतिबंध हटा दिया, वो पार्टी जिसे हसीना सरकार ने पार्टी को उग्रवादी और आतंकवादी संगठन बताते हुए बैन कर दिया था और उनकी छात्र इकाई उससे जुड़े हुए संगठनों को सरकारी नौकरियों में आरक्षण व्यवस्था को लेकर आंदोलन भड़काने पर दोषी ठहराया था। ऐसी पार्टी पर छूट देने का मतलब इनडायरेक्ट तरीके से वहां के अल्पसंख्यकों के जीवन को और मुश्किलों में डालना ही है। और आपको बता दें कि इन सब मुश्किलों और अत्याचारों के बाद भी वहां के हालातों की Facebook, इंस्टा पर अगर कोई फोटो या वीडियो पोस्ट करता है तो सीधा उस पोस्ट को डिलीट कर दिया जाता है, उस अकाउंट को ही डीएक्टिवेट कर दिया जाता है। यानी कि अल्पसंख्यकों के चीख पुकार की आवाज़ देश की सीमा से भी बाहर ना जाने पाए। बहरहाल लड़ाई शेख हसीना के खिलाफ थी जो आंदोलनकारियों ने जीती भी, मगर बांग्लादेशी कट्टरपंथियों ने बिना किसी वजह के हिंदुओं और अल्पसंख्यकों को निशाना बनाना शुरू कर दिया। जो लड़ाई सरकार के खिलाफ थी वो अब अल्पसंख्यकों के खिलाफ हो गई है। बांग्लादेशी अल्पसंख्यकों का जीवन बिल्कुल पाकिस्तान की तरह ही बद से बदतर हो गया है। Bangladesh में हो रही ऐसी घटनाओं को लेकर हमें अपनी राय जरूर दें और ऐसे ही देश विदेश की जरूरी खबरों से जुड़े रहने के लिए शब्द Sanchi को फॉलो करते रहें।